नमस्कार मित्रों, आज हम आपके साथ राजनीति विज्ञान में दो चैप्टर्स हैं, सत्ता की साझेदारी और संघवाद। इन दोनों चैप्टर के परीक्षा की दृष्टि से जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ऐसे one line answer objective questions के साथ चर्चा करने जा रहे हैं, जो आपकी परीक्षा में संभावित प्रश्न हो सकते हैं। आइए देखते हैं कौन से प्रश्न बनते हैं और उनका सही आंसर क्या होगा। पूछा जा सकता है कि श्रीलंका के दो प्रमुख जातीय समूह कौन से हैं। आपका पाठ है सत्ता की साझेदारी। सत्ता की साझेदारी में से पहला क्वेश्चन हो सकता है कि श्रीलंका के दो जातीय समूह, तो श्रीलंका के दो जातीय समूह हैं सिंहली जो बहुसंख्यक हैं और तमिल जो अल्पसंख्यक हैं। सिंहली और तमिल। श्रीलंका में सिंहलियों की आबादी कितने प्रतिशत है? श्रीलंका में सिंहली बहुसंख्यक हैं, 74% उनकी आबादी है। और श्रीलंका में तमिलों की आबादी कितनी प्रतिशत है? 18%, 18%। ये दूसरा वहां का बड़ा ग्रुप है। उसके अतिरिक्त वहां के लोग ईसाई हैं शेष। स्वतंत्रता के पश्चात श्रीलंका में सत्ता पर किस जातीय समूह का नियंत्रण है? श्रीलंका भारत की तरह अंग्रेजों का उपनिवेश था और श्रीलंका 1948 में आज़ाद हुआ और आज़ादी के बाद वहां जो अल्प बहुसंख्यक लोग थे सिंहली, इनका सत्ता के ऊपर नियंत्रण है। सिंहली ऐसे लोग हैं जो सत्ता में उनका प्रमुख स्थान है। श्रीलंका ने सिंहली को राजभाषा कब बनाया? श्रीलंका में चूंकि सिंहली का आधिपत्य है, उन्होंने सिंहली को राजभाषा घोषित कर दिया 1956 में। उन सिंहलीज को सरकारी नौकरियों में प्राथमिकता, सिंहली भाषा को प्राथमिकता, हर कार्य में सिंहलीज को प्राथमिकता दी गई और यही कारण था कि वहां पर अशांति पैदा हो गई। जो तमिल लोग थे उनको लगा कि उनके हितों की उपेक्षा हो रही है, तो तमिलों और सिंहलियों में जो गृहयुद्ध जैसी स्थिति आई वो इसका एक बड़ा कारण यही था। सिंहली किस धर्म को मानते हैं? सिंहली बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं, बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं सिंहलीज। बेल्जियम के फ्लेमिश इलाके में डच भाषी कितने प्रतिशत है? आपको उदाहरण के द्वारा आपकी पुस्तक में समझाया गया है कि अगर हम सत्ता की साझेदारी करते हैं तो जो लोकतंत्र की आत्मा है सत्ता की साझेदारी, किसी भी देश में शांति हो सकती है। बेल्जियम में फ्लेमिश इलाके में डच भाषियों की संख्या 59% है।
श्रीलंका में सत्ता की साझेदारी नहीं की गई है और बेल्जियम में की गई है। इन दोनों उदाहरणों के द्वारा सत्ता की साझेदारी के महत्व को बताया गया है आपकी पुस्तक में। इसको बहुत अच्छे से डिस्क्रिप्शन है इसका। तो क्वेश्चन दूसरा हो सकता है बेल्जियम में कि बेल्जियम में कितने प्रतिशत डच भाषी लोग हैं? 59 परसेंट। बेल्जियम के वेलोनिया इलाके में कितने प्रतिशत लोग रहते हैं और उनकी भाषा क्या है? वेलोनिया इलाके में 40 प्रतिशत लोग रहते हैं और फ्रेंच भाषा बोलते हैं। ठीक, तो बहुसंख्यक फ्लेमिश इलाके में डच हैं, डच भाषा भाषी हैं और वेलोनिया इलाके में फ्रेंच भाषी लोग हैं। बेल्जियम में किस प्रकार की सरकार है? बेल्जियम में संघीय सरकार है। जैसे भारत में संघीय सरकार है, विभिन्न राज्यों से चुने हुए प्रतिनिधि आते हैं और हमारी केंद्रीय सरकार का निर्माण करते हैं। तो इसी प्रकार वहां पर संघीय सरकार की व्यवस्था है। बेल्जियम यूरोप में है, ये जानते होंगे आप। बेल्जियम की राजधानी क्या है? बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स। ओके, ब्रुसेल्स के कितने प्रतिशत लोग फ्रेंच और कितने प्रतिशत लोग डच भाषी हैं? जो डच भाषा भाषी हैं, जो ब्रुसेल्स राजधानी शहर है, राजधानी शहर में फ्रेंच भाषियों की संख्या ज्यादा है। 80 परसेंट लोग फ्रेंच बोलते हैं, 20 प्रतिशत लोग डच भाषी हैं। अब देखिए, फ्लेमिश इलाके में डच ज्यादा बोलते हैं, बेल्जियम में डच भाषी कम है। बेल्जियम जो राजधानी शहर है वहां ज्यादा फ्रेंच भाषी लोग हैं। वहां आम आबादी जो है और जो राजधानी की आबादी है, दोनों में विपरीत संबंध है। राजधानी में फ्रेंच भाषी ज्यादा लोग हैं, बाहरी क्षेत्रों में डच भाषी लोग हैं। इसलिए समानता को बनाए रखने के लिए वहां दोनों भाषा के भाषी लोगों को बराबर स्थान दिया गया है, जिससे कि शांति रह पाई। बेल्जियम के संविधान में क्षेत्रीय अंतर को कम करने के लिए कब संशोधन किया गया? बेल्जियम के संविधान में डच और फ्रेंच दोनों भाषा भाषी लोगों को बराबर अधिकार दिया जाए, इसके लिए 1970 से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच संशोधन किए गए। और इस संशोधन के द्वारा फ्रेंच भाषियों को भी, डच भाषियों को, दोनों को बराबर का स्थान दे दिया गया, जिससे वहां शांति रही और देश समृद्ध के रास्ते पर आगे बढ़ता रहा। बेल्जियम में कितने स्तर की सरकार है? क्वेश्चन हो सकता है, तो ये इसका आंसर होगा तीन स्तर की सरकार है। भारत की तरह एक तो केंद्र की सरकार, दूसरी राज्य की सरकार, तीसरी सामुदायिक सरकार। तीन स्तर की सरकार वहां पर है। बेल्जियम की सामुदायिक सरकार को किस मामले में अधिकार प्राप्त होता है? बेल्जियम की सामुदायिक सरकार को संस्कृति, शिक्षा और भाषा इस संबंध में कानून बनाने का अधिकार होता है। ओके, अगला क्वेश्चन क्या हो सकता है कि बेल्जियम में केंद्र व राज्य सरकारों के विषय में क्या कानून है?
बेल्जियम में जो केंद्रीय सरकार है और राज्य सरकारें दोनों के बीच शक्ति का विभाजन है और राज्य सरकारें स्वतंत्र हैं। राज्य सरकारें केंद्र सरकार के अधीन नहीं है। सत्ता की साझेदारी का बेस्ट उदाहरण बेल्जियम में है। केंद्र और राज्य के बीच शक्ति विभाजन किया गया है, जो लोकतंत्र की आत्मा है। नेक्स्ट, बेल्जियम में केंद्र सरकार के संबंध में क्या प्रस्ताव है? जो बेल्जियम में केंद्रीय सरकार होती है उसका निर्माण कैसे होता है? वहां डच और फ्रेंच भाषी मंत्रियों की संख्या समान है। आपने देखा था कि बेल्जियम के कुछ हिस्सों में डच भाषी ज़्यादा लोग रहते हैं, कहीं पर फ्रेंच भाषी ज़्यादा लोग रहते हैं, तो उसकी समानता को स्थापित करने के लिए केंद्रीय सरकार में डच और फ्रेंच दोनों भाषा के बोलने वाले मंत्रियों की संख्या समान होगी। ये व्यवस्था। लोकतंत्र की आत्मा किसे कहते हैं? सत्ता की साझेदारी को लोकतंत्र की आत्मा कहते हैं। संघीय सरकार का पहला गुण है कि सत्ता का विभाजन केंद्र या राज्य या अन्य स्थानीय सरकार है या सामुदायिक सरकार है तो सबके बीच सत्ता का विभाजन होना चाहिए। नेक्स्ट, युक्त परख क्या क्या अर्थ है? ये क्वेश्चन पूछते हैं, युक्त परख निर्णय क्या है? ऐसा निर्णय जो लाभ और हानि को देख करके किया जाए वो युक्त परख निर्णय। और नैतिक परख निर्णय, नैतिक परख का क्या अर्थ है? नैतिक परख निर्णय ये है कि सत्ता के अंतर्भूत महत्व को बताता है, मतलब क्या करना उचित है, क्या करना अनुचित है। नैतिकता की दृष्टि से लिया गया निर्णय नैतिक परख निर्णय, और लाभ हानि को देख करके लिया गया निर्णय युक्त परख निर्णय। ओके, लास्ट प्रश्न देखेंगे, शासन व सरकार के विभिन्न अंग कौन से होते हैं? सरकार के विभिन्न अंग कौन से पूछे जाते हैं? सरकार के विभिन्न अंग हैं विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। सरकार के तीन अंग होते हैं, विधायिका कानून बनाती है, कार्यपालिका कानून को लागू करती है, न्यायपालिका न्याय देती है। शेष क्वेश्चन और संघवाद पे क्या हो सकते हैं उनको हम देखते हैं। संघवाद पे और दूसरे क्वेश्चन क्या हो सकते हैं, आइए उन पर हम चर्चा करते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भारत में कितने स्तर की सरकार है? तो भारत में अब तीन स्तर की सरकारें हैं, एक तो केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकार, तीन स्तर की सरकारें हैं। नेक्स्ट, नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था क्या है? नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था होती है न्यायपालिका द्वारा सरकार के कार्य पर नियंत्रण स्थापित करने की नीति, इसको नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था कहते हैं। विधायिका और कार्यपालिका जो होती है उसके ऊपर न्यायपालिका नियंत्रण स्थापित करती है, तो ये नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था है। यद्यप न्यायपालिका का निर्माण कार्यपालिका के द्वारा होती है, लेकिन कार्यपालिका उसका निर्माण करती है, लेकिन कार्यपालिका के ऊपर न्यायपालिका का नियंत्रण बना रहता है इस व्यवस्था में।
ऊर्ध्वाधर वितरण का क्या अर्थ है? ऊर्ध्वाधर मतलब ऊपर से नीचे। तो केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकारों के बीच जो शक्ति का विभाजन है उसको ऊर्ध्वाधर वितरण कहा जाता है। एकात्मक सरकार क्या है? एकात्मक शासन की क्या विशेषता होती है? एकात्मक सरकार में एक ही स्तर की सरकार होती है, केंद्र की सरकार होती है, राज्य की सरकारें होती हैं, लेकिन वो प्रांतों को अधिकार नहीं होता है। प्रांत की सरकारें केंद्र के आदेश को मानती है। एक ही केंद्र से शासन का संचालन होता है। प्रांतों की व्यवस्था के लिए बनाई गई जो सरकारें हैं वो केंद्र के आदेश पर चलती है। ऐसी व्यवस्था को एकात्मक सरकार कहते हैं। संघीय शासन की विशेषता, ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसकी एक दो विशेषता आपसे पूछी जा सकती है और ऐसा क्वेश्चन हो सकता है कि इसमें से केंद्र की शासन, संघीय शासन की क्या विशेषता नहीं है, तो इसलिए ये पॉइंट आपको याद होने चाहिए। संघीय शासन क्या है? पहली बात, दो या दो से अधिक स्तर वाली सरकार होगी तभी उसको संघीय सरकार कहेंगे। दूसरा, अलग-अलग स्तर की सरकारें एक ही नागरिक समूह पर शासन करती हैं। जैसे भारत में केंद्र की सरकार भी नागरिकों पर शासन करती है, राज्य की सरकार भी नागरिकों पर शासन करती है। तो नागरिक एक ही है, लेकिन केंद्रीय सरकार के अधीन जब वो शासित होते हैं और राज्य सरकारें भी उन्हीं के ऊपर शासन करती हैं। जो नागरिक हैं वो दो नहीं है, नागरिक एक है, सरकार दो या तीन स्तर की भी है। सरकार के विभिन्न स्तरों के बीच शक्ति का विभाजन है। केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकार के बीच शक्ति का विभाजन होता है। तीसरी विशेषता हो गई। संविधान के मौलिक अधिकारों में कोई भी सरकार अकेले परिवर्तन नहीं कर सकती। संघीय शासन में यह व्यवस्था होती है कि अगर केंद्र सरकार चाहे या राज्य सरकार चाहे तो संविधान में बदलाव नहीं कर सकती अकेले। दोनों सरकारों की सहमति से ही बदलाव संभव है और उसका एक निश्चित तरीका है। तो संविधान के मौलिक अधिकारों में बदलाव नहीं हो सकता, चौथी विशेषता। पांचवी विशेषता है कि केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकारों के पास जो राजस्व के स्रोत हैं वो अलग-अलग हैं। राज्य सरकारों के लिए भी आर्थिक स्रोत हैं, केंद्र सरकारों के पास भी आर्थिक स्रोत अलग हैं। नेक्स्ट, न्यायालय सुप्रीम है। संघीय शासन व्यवस्था में न्यायालय को निर्णायक अधिकार प्राप्त है। केंद्र और राज्य के बीच अगर कोई विवाद होता है तो ऐसी स्थिति में न्यायालय निर्णय दे सकता है। नेक्स्ट, दो उद्देश्य होते हैं संघीय शासन के, दो उद्देश्य होते हैं। पहली बात, देश की एकता व सुरक्षा, इसको बढ़ावा देना, देश की एकता और सुरक्षा के लिए काम करना, देश की एकता बनी रहे, सुरक्षित रहे देश। दूसरा, देश में जो क्षेत्रीय विविधताएं हैं, जो सांस्कृतिक भिन्नता है उसका सम्मान करना, ये संघीय शासन की विशेषता होती है। तो संघीय शासन की विशेषता, ये सारे पॉइंट याद रखना चाहिए। दो चार चीज तो बहुत ही जरूरी है। दो या दो से अधिक स्तर की सरकार होगी, राजस्व के स्रोत अलग होंगे, न्यायालय को निर्णय प्राप्त करने का अधिकार होगा, केंद्र और राज्य के बीच शक्ति विभाजन होगा, मौलिक अधिकार, मौलिक प्रावधान में कोई अकेले सरकार परिवर्तन नहीं कर सकती, इसको विशेष ध्यान में रखिएगा। संघीय शासन वाले देश संसार में कौन से हैं? संघीय शासन वाले देश कई हैं और संघीय शासन की जो व्यवस्था है वो दो तरह की है, इसको ध्यान से समझिए। संघीय शासन वाले देश जैसे यूएसए है, स्विट्जरलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, ये तीन देश यूएसए, स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रेलिया, यहां भी संघीय शासन की व्यवस्था है, लेकिन यहां अंतर क्या है? यहां प्रांतों को ज्यादा अधिकार है, केंद्र की तुलना में प्रांतों को ज्यादा अधिकार है। ठीक, प्रांत कई मामले में स्वतंत्र है। दूसरा, संघीय शासन वाले देश भारत, बेल्जियम और स्पेन भी हैं, लेकिन यहां राज्य जो हैं केंद्र की तुलना में उनको कम अधिकार प्राप्त है। यूएसए में क्या है, संयुक्त राज्य अमेरिका में ज्यादा अधिकार है, भारत में, बेल्जियम और स्पेन में राज्यों को कम अधिकार प्राप्त है। यहां केंद्र शक्तिशाली ज्यादा है, यूएसए, स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रेलिया में केंद्र कम शक्तिशाली है, ये अंतर है। ओके, संविधान में जो विधायी अधिकार हैं उनको कितने सूचियों में बांटा गया है? संविधान में जो प्रस्ताव दिए गए हैं, जो अधिकार हैं, उनको तीन सूचियों में बांटा गया है, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। ऐसे अधिकार जो पूरे देश के लिए महत्वपूर्ण हैं, जैसे रक्षा है, वित्त है, व्यापार वाणिज्य है, गृह है, संचार है, इस प्रकार के विषय केंद्र सूची में है। केंद्र सूची में जो विषय हैं उस पर केंद्र सरकार कानून बनाती है। राज्य सूची में पुलिस है, सिंचाई है, कृषि है, इस प्रकार की जो अधिक विषय हैं वो राज्य सूची में है। राज्य सूची में शामिल विषयों पर कानून राज्य सरकारें बनाती हैं। समवर्ती सूची में, समवर्ती सूची में कौन से विषय हैं? शिक्षा है, वन है, उत्तराधिकार है, इस प्रकार के जो विषय हैं ये समवर्ती सूची में है। समवर्ती सूची में केंद्र और राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती है। ठीक, तो विधायी शक्तियों को तीन सूचियों में बांटा गया है, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। ओके, केंद्र सूची में ज्यादा अधिकार हैं, राज्य सूची में उससे कम है, समवर्ती सूची में और कम है। केंद्र सूची में कितने जो विषय हैं इस समय उसको देखिएगा, सौ।
पहले अट्ठानवे थे, इनकी संख्या बढ़ा दी गई है। ओके, संविधान के मौलिक प्रस्तावों में बदलाव कैसे हो सकता है? मैंने बताया था कि संविधान के मौलिक प्रस्तावों में बदलाव का एक निश्चित तरीका है, कोई एक सरकार नहीं कर सकती, ना तो केंद्र सरकार अकेले कर सकती है, ना राज्य सरकार कर सकती है। बदलाव हो सकता है, लेकिन उसके लिए शर्त है। अगर आप बदलाव करना चाहते हैं तो संसद के दोनों सदनों में दो बटा तीन बहुमत चाहिए। जो प्रस्ताव आप ला रहे हैं बदलाव का, दो बटा तीन समर्थन चाहिए संसद के दोनों सदनों में, लोकसभा और राज्यसभा के दो बटा तीन सदस्य प्रस्ताव में बदलाव से सहमत हों। और दूसरा, कम से कम आधे राज्यों की विधानसभा में भी इस बदलाव को मंजूरी दी जाए। भारत में जितने राज्य हैं उन राज्यों के आधे राज्य बदलाव में रुचि रखते हों, समर्थन करते हों, तभी संविधान के मौलिक प्रावधान में बदलाव हो सकता है। ये बहुत कठिन प्रक्रिया है। ओके, भारत में राज्यों का गठन किस आधार पर किया गया? ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। भारत में राज्यों का गठन भाषा के आधार पर किया गया और 1956 में राज्यों का पुनर्गठन किया गया। 1956 में भारत में राज्यों का गठन किया गया। ठीक, उस समय 14 राज्य बनाए गए थे भाषा के आधार पर। नेक्स्ट, संस्कृति, भूगोल और जातीयता के आधार पर भी भारत में कुछ राज्य बनाए गए हैं। भाषा के आधार पर राज्य बनाए गए हैं और कुछ राज्य ऐसे हैं जिनकी संस्कृति अलग है, वहां का भौगोलिक वातावरण अलग है, वहां जातीय ऐसी बनावट है, उसके आधार पर उसको अलग किया गया है। तो ऐसे राज्य नागालैंड, झारखंड और उत्तराखंड है। नागालैंड वहां की जो संस्कृति है बिल्कुल अलग है, तो इसलिए उसको एक अलग राज्य बनाया गया। भौगोलिक विविधता को देखते हुए उत्तराखंड को अलग बनाया गया। झारखंड की भौगोलिक विविधता अलग है, क्षेत्रीय संस्कृति अलग है, तो उसके आधार पर झारखंड को अलग बनाया गया। तो नागालैंड, झारखंड और उत्तराखंड जो राज्य हैं वहां की संस्कृति, भूगोल और जातीयता के आधार पर इनको अलग बनाया गया। नेक्स्ट, संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है? संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं को मान्यता दी गई है। भाषाओं की मान्यता का वर्णन संविधान की आठवीं अनुसूची में है और 22 भाषाएं हैं। स्थानीय सरकारों को आदेश देने हेतु प्रस्ताव या संविधान संशोधन विधेयक कब पारित किया गया? मतलब स्थानीय सरकारों को जो सत्ता का विकेंद्रीकरण हुआ, स्थानीय सरकारों का गठन किया गया, वो संविधान संशोधन कब हुआ?
उन्नीस सौ बानवे। स्थानीय सरकारों के गठन संबंधी पंचायत राज अधिनियम, नगर पालिका अधिनियम, नगर निगम अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में संविधान संशोधन लाया गया। ओके, स्थानीय सरकार में महिलाओं को कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित हैं? आज जो ग्राम पंचायत हैं, नगर निगम है, नगर पालिका हैं, जो स्थानीय सरकार हैं, यहाँ महिलाओं के लिए कितने स्थान आरक्षित हैं? एक तिहाई, एक बटा तीन, एक बटा तीन स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। इन स्थानों पर केवल महिलाएँ ही निर्वाचित हो सकती हैं। ये बहुत बड़ा एक सुधार था महिलाओं को एम्पावरमेंट करने के लिए, महिलाओं को नेतृत्व देने के लिए। नेक्स्ट, स्थानीय सरकार के गठन हेतु चुनाव कराने वाली जो संस्था है कौन सी है? जो स्थानीय स्तर की सरकारें हैं इनका समय समय पर चुनाव हो, इसके लिए राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई। उन्नीस सौ तिरानवे में राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई, जो स्थानीय स्तर के चुनावों को समय समय पर करवाता है। नेक्स्ट, मेयर किसे कहते हैं? जो नगर निगम के पदाधिकारी होते हैं, आपने देखा होगा कि जैसे गांव में सरपंच होते हैं, ब्लॉक स्तर पर जो ब्लॉक प्रमुख होते हैं या प्रधान कहते हैं, जिला स्तर पर जिला प्रमुख होते हैं, नगर पालिका पर जो नगर पालिका का चेयरमैन होता है। इसी तरह जो बड़े शहर हैं, बड़े शहरों में नगर निगम के पदाधिकारी को मेयर कहा जाता है। ओके, तो ये कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपसे इन दोनों चैप्टर्स पे पूछे जा सकते हैं। आप इन, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, जिससे कि आप इनको किसी भी समय देख करके फिर से मेमोराइज कर सकते हैं और परीक्षा में अधिक से अधिक अंक प्राप्त कर सकते हैं। ओके, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा अपनी प्रतिक्रिया भी देंगे, अपने मित्रों को भी शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आने वाले वीडियो आप तक पहुंचते रहें। Thank you.